दोस्तो आज का मेरा वीडियो में बीमा कंपणी वालों के लिए और उनकी एजेंट के लिए बना रहा हूं भाई तुम लोग जहां भी मिलते हो पिछे ही पड़ जाते हो एक नया पॉलिस आया है बोलके भाई मेरा सेलरी का 60% अल्रेडी बीमा में जा चुका है अपना बीमा अपना वाइफ का बीमा मा का बीमा पापा का बीमा बेहन का बीमा और कितना बीमा करों हुआ है और बोलते रहते हो कि यह पुलिसी आपके लिए बहुत ही फाइदेमान है वह पुलिसी आपके लिए बहुत ही अच्छा है और अच्छा तो तb होगा जब मैं मर जाऊंगा और मेरे मर जाने के बाद मुझे केस़े फाइदा होगा फाइदा तो मेरे नोमीनी हो मुझे तो कभी नहीं होगा और नहीं मला तो जो सांड फीस साल बाद हो तो एवडी करवाने से जितना मिलता है उससे भी बहुत कम होता है, तो कैसे फाइदा हुआ, और घर में एक नया बच्चा पेदा हुआ नहीं, घर में पहुँच जाते हो, घर में टपक जाते हो, और बोलते हो कि यह बीमा ले जी है, आपके बच्चे के लिए बहुत ही अच्छा है, अरे वो अभी भी भी नहीं किया, उसके तो बच्चे भी नहीं है, उसका तो कोई नुमीनी भी नहीं है, तो कैसे फाइदा हुआ वाई, कैसे फाइदा हुआ, देखो, मेरे सेलरी का तो 60 परसंट जात चुका है, और बोलते हो कि और एक नया बिमा लेजी आपके लिए फाइदे मंद होग तो क्या मेरे घर का खर्चा तुम उठाओगे, मेरे बीबी बच्चे को तुम पालोगे, मेरे बच्चे के स्कूल का फिश तुम भरोगे, मेरे घर का राशन तुम दोगे, या तुम चाते हो कि मेरे सेलरी के सब पैसा में बिमा में डाल दूँ, और भुक मदी से में मर सब चीज़ का वीमा नहीं होता लेकिन एक चीज़ का वीमा नहीं होता है जो मैं चाहता हूं कि आप लोग बनाओ मुझे दो मेरे गभ में बहुत सारे मच्छड हैं मैं रोज गुड़नएट लगाता हूं तो मुझे एक विमा बना के दो मच्छड के लिए मैं उसका विमा जलूर करो और अगर तुम लोग पास मच्छड का विमा है तो मेरे घर में कर आना नहीं तो ऐसे मुझे कहीं भी मिलके मेरे भीमा मत करो ठीक है